उत्रखंड अपनी हरी भरी वादियों के साथ ही अपने अनुकूल मौसम की कारण जाना जाता है वही इस मौसम में भी उत्रखंड के लोगों को काफी तेज गर्मी की मार झेलनी नहीं पड़ रही है कभी एक से दो दिनों तक चलचलाती धूप निकलती है तो वहीं अगले ही शुन तेज बारिश और आंधी गर्म मौसम को ठंड में बदल देती है अचानक हो रही मौसम में बदलाव के कारण मैदानी और पहाडी शेत्र के लोगों को काफी परिशानी का सामना करना पड़ रहा है इसके तहती इस बदलते मौसम को लेकर दून अस्पताल के एंटी स्पेशलिस्ट डॉक्टर विकास सिंग ने कहा कि गले की परिशानी और सर्दी जुखाम या तो ठंड के समय लगता है या तभी लगता है जब मौसम में बतलाव होता है वहीं इस मौसम में लोगों को गर्म पानी पीते वहना चाहिए साथी बहुत भीड़बाड वाले इलाकों में जाने से बचना चाहिए देवदून से ब्यूदो चीफ अवनीश कुपता की विपॉर्ट कर देवद देव होता है कि लैसे आपने बुला आपनी जब मौसम चेंज औह इना में जाते है तो इससे आप को आपको आपको बुदूर्पी अलग प्रीशिता होता है और दूसरा रिजन है इस मौसम में कई पेशेंट्स को एलर्जी भी रहती है तो जो सिंटम्स आप बता रहे हैं सर्दी खांसी होना यह उसका भी एक लक्षण हो सकते हैं तो पहले तो किस तरह से इसमें बचा जाएं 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 करता है लगातार काम करते रहता है तो एक्जास हो जाता है उस टाम पर आपके इमर्टी काम हो जाती है तो वाइल इंफेक्शन और उने के चांस रहते हैं तो इन सब बातों का ध्यान दें इस तरह से आप इंचिनों से बच सकते हैं